जय हिंद दोस्तों, आप सभी का मैं अपने चैनल पे स्वागत करता हूं। रोज मैं आपके लिए gk gs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट लेकर आता हूं। आज के इस सेशन में भी मैं आपके लिए ऐसे क्वेश्चन लेकर आया हूं जो एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, इनके पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो इसलिए आप पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हर एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। आइए पहले क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, एंटीजन क्या कार्य करता है? एंटीजन के बारे में आप साइंस में पढ़ते हैं, एंटीजन का कार्य क्या होता है? एंटीजन को हिंदी में प्रतिजन भी बोला जाता है। आपके सामने चार विकल्प हैं और जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, जो प्रतिजन होता है जिसे एंटीजन कहा जाता है, किसी जीवधारी के शरीर में उपस्थित वे अणु होते हैं जो रोगों से लड़ने की क्षमता उत्पन्न करते हैं, रोगों से लड़ने की क्षमता उत्पन्न करते हैं। तो आइए देखते हैं इसमें से कौन सा विकल्प सही होगा। चारों विकल्प में से आप देख लीजिए, इसमें से चौथा वाला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। इसमें क्या लिखा गया है? इसमें लिखा गया है एंटीबॉडी के निर्माण को प्रोत्साहित करता है। तो एंटीबॉडी क्या करता है? हमारे शरीर को रोगों से बचाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर लगाने में सबसे अधिक समय लेता है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर लगाने में सबसे अधिक समय लेता है। आपके सामने चार विकल्प हैं जिसमें पृथ्वी, बृहस्पति, मंगल और शुक्र दिया गया है। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। चारों विकल्प आप देख लीजिए और इसमें सही उत्तर जो है वो आपका ये दूसरा वाला है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा समय लगाता है। पृथ्वी जो है, देखिए इसमें चार विकल्प हैं जिसमें से पृथ्वी अगर आप देखिए, पृथ्वी तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट और अड़तालीस सेकंड लगभग इतना समय लगता है उसको एक चक्कर लगाने में, जबकि शुक्र को दो सौ चौबीस दशमलव सात दिन लगते हैं। और अगर हम मंगल की बात करते हैं तो मंगल को छः सौ छः सौ सतासी दिन लगभग लगते हैं। तो ये तो मान लीजिए ठीक है, इनका दिनों में संख्या है, लेकिन बृहस्पति की अगर हम बात करते हैं तो बृहस्पति का ग्यारह दशमलव आठ छः पृथ्वी में जो वर्ष हम लोग काउंट करते हैं, सोचिए ग्यारह दशमलव आठ छः वर्ष लगता है इसको एक चक्कर पूरा करने में। इसीलिए इस विकल्प को आप सही लगा सकते हैं, इसमें इस प्रश्न के लिए यही सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, पानीपत की प्रथम लड़ाई किन के बीच लड़ी गई थी? आपको बताना है पानीपत की प्रथम लड़ाई किन के बीच लड़ी गई थी। तो आप पहले जान लीजिए कि पानीपत की लड़ाई जो है वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ी गई थी और ये कब लड़ी गई थी? 21 अप्रैल 1526 में। 21 अप्रैल 1526 में लड़ी गई थी और किनके किनके बीच में? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। इसलिए जो सही विकल्प होगा वो चौथा वाला होगा। और एक बात जान लीजिए, इस युद्ध के बाद लोदी राजवंश का अंत हो गया था और भारत में मुगल राजवंश का की शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसमें ऊष्मा की क्षमता सर्वाधिक है? आपको बताना निम्नलिखित में से किसमें ऊष्मा की क्षमता सर्वाधिक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, इसमें विशिष्ट ऊष्मा से संबंधित मामला है, तो इसको ध्यान दीजिएगा। चारों विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपका दूसरा वाला है। दूसरे वाले की जो क्षमता है वो सबसे ज़्यादा है, विशिष्ट ऊष्मा इसकी ज़्यादा होती है, बाकी और सबकी जो है वो कम होती है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसने भारत की पहली स्वदेशी फिल्म राजा हरिश्चंद्र का निर्माण किया? आपको बताना है किसने भारत की पहली स्वदेशी फिल्म राजा हरिश्चंद्र का निर्माण किया था। आपके सामने चार विकल्प हैं और इसमें जो सही उत्तर है वो मैं आपको बता देता हूं। पहले आप जान लीजिए कि 1913 की राजा हरिश्चंद्र फिल्म ये 1913 में रिलीज हुई थी। ये दादा साहेब फाल्के द्वारा निर्देशित निर्देशित और निर्मित भारतीय मूक फिल्म थी, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। इसमें कई क्वेश्चन बन जाते हैं। ये उन्नीस सौ तेरह में बनाई गई थी। उसके अलावा दादा साहेब फाल्के इस प्रश्न के लिए यही सही उत्तर होगा। तीसरा वाला विकल्प जो आपके सामने है बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसने भारत और बांग्लादेश के राष्ट्रीय गीत की रचना की? आपको बताना है किसने भारत और बांग्लादेश के राष्ट्रीय गीत की रचना की। आपके सामने चार विकल्प हैं और इसमें जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा। तो ये आप ज़रूर जानते होंगे, मुझे पता है। अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइएगा। इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा। अपने देश के बारे में इतनी जानकारी तो सबको होनी ही चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, यूएनओ के सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? आपको बताना है यूएनओ के सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या पाँच है, सात है, दस है या फिर बारह है। इसमें से सही उत्तर जो है वो पहला है, क्योंकि ये संख्या जो है पाँच है। इसमें मैं आपको बता देता हूँ इसमें सदस्य कौन-कौन है। रूस, यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस, चीन और यूएसए है। इसलिए इसके और एक बात जान लीजिए, ये वे देश हैं जो द्वितीय विश्व युद्ध में के विजेता थे। इनको जो है आप ये बात भी जानते रहिए इनके लिए। और अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक। इतना तो आपको पता होगा, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। इसके लेखक जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे, इसलिए पहला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, इसमें किसी एक संयंत्र की बात की गई है। एक संयंत्र है जो किसी वस्तु की दूरी और दिशा का पता लगा सकता है। आपको बताना है नीचे दिए गए विकल्पों में से उस संयंत्र का नाम जो किसी वस्तु की दूरी और दिशा का पता लगा सकता है। आपके सामने चार विकल्प हैं और इसमें से जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें सही उत्तर है आपका चौथा वाला विकल्प, क्योंकि इसी से किसी वस्तु की दूरी और दिशा का पता लगाया जा सकता है। इसका उपयोग कई जगहों पर होता है, जैसे विमान हो गए या फिर जहाज, अंतरिक्ष यान, निर्देशित मिसाइल, ऐसे बहुत सारे वाहनों में भी किया जाता है। तो इसके लिए जो सही उत्तर होगा चौथा वाला विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने की न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? एक व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा बतानी है। इक्कीस वर्ष है, पच्चीस वर्ष है, पैंतीस वर्ष है या फिर अट्ठारह वर्ष है। इसमें से सही उत्तर जो है वो आपका इसमें से पहला वाला है, क्योंकि न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए, इक्कीस वर्ष तो होनी ही चाहिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए एक संकेत है, आपके एग्जाम में एक ट्रैफिक रूल का भी क्वेश्चन आएगा। तो इसमें जो संकेत दिया गया आपको बताना है ये क्या प्रदर्शित करता है, अनिवार्य साइकिल मार्ग है या फिर साइकिल जाना मना है, साइकिल स्टैंड या फिर इनमें से कोई नहीं। जो सही उत्तर है आपको बताना होगा। तो इन चारों विकल्प में से पहला विकल्प बिल्कुल सही होगा। पहले में क्या दिया गया, अनिवार्य साइकिल मार्ग। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा, कौन सी उपभाषा राज्य के पश्चिमी भागों रोहिलखंड और ऊपर दोआब में बोली जाती हैं? आपको बताना है कौन सी उपभाषा राज्य के पश्चिमी भागों रोहिलखंड और ऊपर दोआब में बोली जाती हैं। आपके सामने अलग अलग भाषाओं के नाम दिए गए हैं। इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका दूसरा वाला है, क्योंकि यह भाषा कौन सी है? खड़ी बोली है। मैं आपको बता देता हूँ, खड़ी बोली मुख्यतः दिल्ली के आसपास के ग्रामीण क्षेत्र जो हैं, जैसे और उसके अलावा ग्रामीण क्षेत्र के अलावा जैसे ये तो दिल्ली के ग्रामीण क्षेत्र में भी बोली जाती हैं और उत्तर प्रदेश के जो पश्चिमी क्षेत्र हैं वहाँ पर भी बोली जाती है, दक्षिणी उत्तराखंड में बोली जाती है और राजस्थान में बोली जाती है। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से किससे पीतल उत्पादों की अधिकतम निर्यात का अधिकतम निर्यात किया जाता है? आपको बताना है उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से किससे पीतल उत्पादों का अधिकतम निर्यात किया जाता है। तो इसमें स्थान कौन शहरों के नाम है? मुरादाबाद, वाराणसी, कानपुर या फिर लखनऊ। इसमें से सही उत्तर जो है वो पहला वाला विकल्प है, क्योंकि मुरादाबाद जो एक प्रमुख औद्योगिक शहर होता है और शहर है और ये निर्यात केंद्र भी है। यहाँ पे पीतल के सामानों के निर्यात के लिए इसको जाना जाता है। इसके अलावा एक बात जान लीजिएगा, इसको ब्रास सिटी भी कहा जाता है, पीतल नगरी जिसे ब्रास सिटी, क्योंकि पीतल को ब्रास बोला जाता है, ब्रास सिटी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, तमाशा कहाँ का सामाजिक क्षेत्रीय लोकमंच है? ध्यान दीजिएगा, तमाशा कहाँ का सामाजिक क्षेत्रीय लोकमंच है। आपके सामने चार विकल्प हैं, जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा। इसमें से सही उत्तर जो है वो आपका चौथा वाला विकल्प होगा, महाराष्ट्र। इस प्रश्न के लिए यही सही उत्तर होगा, इसको ध्यान दीजिएगा। तमाशा मराठी थिएटर का एक पारंपरिक रूप है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में स्थित किस शहर को विश्व का सबसे पुराना शहर माना जाता है? आपको बताना है भारत में स्थित किस शहर को विश्व का सबसे पुराना शहर माना जाता है। चार विकल्प आपके सामने हैं और इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका दूसरा वाला है, क्योंकि वाराणसी शहर जो है वो सबसे पुराना शहर माना जाता है, विश्व का सबसे प्राचीन और लगातार रहने वाला वाली आबादी वाले शहरों में से एक माना जाता है। और एक बात जान लीजिए, मार्क ट्वेन ने घोषणा की थी कि भारत का वाराणसी शहर इतिहास, परंपरा और अनुस्मृति से भी प्राचीन प्राचीन है। मतलब इसमें बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं प्राचीनता को लेकर के, इसीलिए यही विश्व का सबसे पुराना शहर माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, चमड़े की वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध जिले हैं। आपको बताना है, नीचे दिए गए दो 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 के जिलों के नाम दिए गए चारों विकल्पों में आपको बताना है चमड़े के लिए जो प्रसिद्ध हैं उन जिलों के नाम। इन चारों विकल्प में से मैं आपको बता देता हूँ, कानपुर और आगरा विश्व प्रसिद्ध चमड़ा उद्योग केंद्र है, इसलिए जो सही उत्तर है उसमें पहला वाला होगा आगरा और कानपुर। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख व्यावसायिक फसल क्या है? आपको बताना है उत्तर प्रदेश की प्रमुख व्यावसायिक फसल क्या है। इतना तो आपको शायद पता हो, नहीं पता है तो जान लीजिए, गन्ना जो है प्रमुख व्यावसायिक फसल है, इसलिए दूसरा विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक तो ज़रूर कर दिया करिए और शेयर भी कर दीजिएगा। और ऐसे ही ऐसे ही प्रैक्टिस सेट अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।